Welcome you all once again, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से। जैसा कि आप सभी जानते हैं, B.sc part first के लिए हमने यूनिट थर्ड शुरू की है, जिसमें हमारा आज लेक्चर नंबर 11 लेकर आए हैं। पिछले लेक्चर में आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों ने आर एस nomenclature करना सीखा था, ठीक है। आर एस nomenclature करना सीखा था, उसमें हमने प्रायोरिटी देखी थी। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा कि प्रायोरिटी कैसे निर्धारित करनी है। एक बार प्रायोरिटी निर्धारित हो जाए तो उसके बाद हमें उनका आर एस करना होता है, यानी कि उनको प्रायोरिटी दे दी, उसके बाद आर एस कैसे करेंगे, हाई प्रायोरिटी से लो प्रायोरिटी की तरफ मूव करते हैं। यानी कि क्लॉकवाइज, अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज हुआ, हाई प्रायोरिटी जिसकी उच्च प्राथमिकता होती है उससे निम्न प्राथमिकता की तरफ जाते हैं। अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज जा रहा है तो आर, और अगर एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है एस। लेकिन ये तभी होगा जब वेज रिप्रेजेंटेशन में हमारा मॉलिक्यूल और जो हमारा स्मॉल ग्रुप है, यानी कि फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप है, जिसको हमने सबसे कम प्रायोरिटी दी है, वो कैसा होना चाहिए, बिलो द प्लेन होना चाहिए। ये कंडीशन हमने पढ़ी थी। जैसे फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे ये मॉलिक्यूल है हमारे पास, यहाँ पर है हाइड्रोजन, ये है C S three C O O H और यहाँ पर है एन एच टू, ठीक है। ये मॉलिक्यूल है, इसका आर या एस करना है हमें कि आर होगा या एस होगा। तो सबसे पहला काम क्या करना है हमें, सबसे पहला काम है प्रायोरिटी देखना, प्रायोरिटी निर्धारित करना। कैसे करेंगे, देखेंगे ये है हमारा एसिमेट्रिक सेंटर। अब यहाँ से देखेंगे, इधर गए तो कार्बन है, इधर गए तो भी कार्बन है, इधर गए हाइड्रोजन है डायरेक्टली, और अगर इधर आते हैं तो डायरेक्टली कौन अटैच है, नाइट्रोजन। यहाँ पर डायरेक्टली कौन अटैच है, कार्बन। यहाँ पर भी डायरेक्टली कार्बन अटैच है, लेकिन इधर कौन अटैच है, नाइट्रोजन। और अगर नाइट्रोजन अटैच है तो नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कार्बन से ज़्यादा होता है, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कार्बन से ज़्यादा होता है। तो हमारी पहली प्रायोरिटी किसको जाएगी, नाइट्रोजन को, ठीक है, पहली प्रायोरिटी होगी। अब देखना दूसरा नंबर, दूसरी प्रायोरिटी किसको देंगे, दूसरी प्राथमिकता। तो इधर भी कार्बन है, इधर भी कार्बन है, ये तो फोर्थ प्रायोरिटी होगी। चौथा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को तो सबसे कम प्रायोरिटी मिलेगी, तो इसको तो हमने दे दिया चौथा। अब इन दोनों में डिसाइड करना है कि दूसरा नंबर किसे मिलेगा और तीसरा नंबर किसे मिलेगा। तो यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन है, नई बात बनी। अब क्या करेंगे, आगे चलेंगे थोड़ा। तो यहाँ देखा कार्बन से तीन हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, और जब यहाँ पर देखा तो कार्बन से क्या जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन। कार्बन से हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं एक तरफ, कार्बन से ऑक्सीजन। तो किसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, हाइड्रोजन का या ऑक्सीजन का? तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा है। तो ये हो गई हमारी दूसरी प्रायोरिटी, ये तीसरी। अब हमने इन तीनों को प्रायोरिटी दे दी। अब क्या करना है, हाई प्रायोरिटी से कम प्रायोरिटी की तरफ, उच्च प्राथमिकता से निम्न प्राथमिकता की तरफ चलना है। तो ये रही उच्च प्राथमिकता कहाँ है, वन। तो यहाँ से हम मूवमेंट करेंगे, देखेंगे जब गए हम लो प्रायोरिटी तक, घूमे हमने, मूवमेंट किया तो देखा कि मूवमेंट कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज। घड़ी ऐसे चलती है और ये कैसे जा रहा है, घड़ी की उल्टी दिशा में, एंटी क्लॉकवाइज। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो गया एस। मूवमेंट कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज, तो ये क्या हो गया, एस।
बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिनको ये मूवमेंट समझ ही नहीं आता, तो वो क्या कर सकते हैं, जैसे ही प्रायोरिटी डिसाइड कर लें, जैसे ही प्रायोरिटी डिसाइड कर लें तो बाकी तीन ग्रुप को ऐसे बना लें। गाड़ी देखी होगी, गाड़ी का स्टेयरिंग व्हील होता है ना, गाड़ी का जो स्टेयरिंग व्हील होता है उसमें तीन इस तरीके से डंडी होती है ना, उसी तरह से मान लें कि ये जो क्या है, एक स्टेयरिंग व्हील है। क्या है ये भी, गाड़ी का स्टेयरिंग व्हील है, ठीक है। अब यहाँ पर देख लें नंबर वन किसको दिया था, नंबर वन इसे दिया था, तो नंबर वन तो यहाँ होगा, इस वाले बॉन्ड पे नंबर टू होगा, और ये वाला जो बॉन्ड है इस पर कौन होगा, नंबर थ्री होगा। ऐसे बना लीजिए, अगर आप ऐसे मूवमेंट नहीं देख सकते तो अलग से बना लीजिए, लेकिन प्रायोरिटी को सही रखिएगा। नंबर वन प्रायोरिटी इधर है तो इधर ही नंबर वन डालिएगा, नंबर टू प्रायोरिटी इधर है तो नंबर टू, नंबर थ्री। अब यहाँ पर मूव करके देख लीजिए आप, ऐसे चलेंगे तो स्टीयरिंग व्हील को जब वन से टू, टू से थ्री की तरफ स्टीयरिंग व्हील चलाएंगे, वन से टू, टू से थ्री की तरफ चलाएंगे तो मूवमेंट कैसा रहेगा, एंटी क्लॉकवाइज। कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज। इसीलिए ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा एस। तो ये मॉलिक्यूल क्या हो गया हमारा, एस हो गया, ठीक है। और देख लेते हैं, और देख लेते हैं, जैसे कि हमने ये ले लिया, यहाँ हाइड्रोजन है, ये ओ OH है, यहाँ पर सी एच थ्री और ये है सी एच ओ, ठीक है। इस तरह से है मॉलिक्यूल। अब हमको इसमें से क्या करना है, अब हमें इसका क्या करना है, आर एस करना है, ठीक। कैसे करेंगे, पहले तो देखेंगे एसिमेट्रिक सेंटर कौन सा है, ये है एसिमेट्रिक कार्बन, चार अलग अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं। अब क्या करना है, हमारा अगला काम प्रायोरिटी डिसाइड करना। तो यहाँ से इधर गए, इधर भी कार्बन, इधर आए, इधर भी कार्बन, इधर गए, ये हाइड्रोजन, तो चौथी प्रायोरिटी तो इसी को दे दी। और जब हम इधर गए तो डायरेक्टली कौन जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन। यहाँ डायरेक्टली कौन जुड़ा हुआ है, कार्बन, कार्बन, लेकिन यहाँ डायरेक्टली कौन जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन। किसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, कार्बन का या ऑक्सीजन का? कार्बन का, ऑक्सीजन का, किसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, तो ऑक्सीजन का ज़्यादा होता है, तो पहली प्रायोरिटी तो इसको मिल गई, ठीक है। चौथी इसको दे दी। अब इन दोनों की बात करें, कार्बन कार्बन बात नहीं बनी, यहाँ तो डायरेक्टली कौन जुड़ा हुआ है, कार्बन कार्बन जुड़ा हुआ है, तो यहाँ तो बात नहीं बनी। फिर क्या करेंगे, और आगे चलेंगे, कार्बन से कौन जुड़ा हुआ है, हाइड्रोजन। कार्बन से कौन जुड़ा हुआ है, एक हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। कार्बन से कौन जुड़ा हुआ है, वैसे तो मैं इसको खोल कर लिखूँ तो ये ऐसा लिखा जाएगा। और जो डबल बॉन्ड होता है उसको मैंने बताया था, डबल बॉन्ड क्या करता है, डुप्लीकेट करता है, और ट्रिपल बॉन्ड क्या करता है, ट्रिप्लीकेट करता है। तो हम ऐसे भी बना सकते हैं, इसे डबल बॉन्ड को हटाया और कार्बन और ऑक्सीजन पर बॉन्ड जोड़ा।
कार्बन से कौन जुड़ेगा? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन से कौन जुड़ेगा? कार्बन। तो अब हम कार्बन पर देखें, यहाँ कार्बन से कौन जुड़े हुए थे? यहाँ कार्बन से केवल हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं। और यहाँ कार्बन से कौन कौन जुड़ा हुआ है? यहाँ कार्बन से जुड़ा हुआ है ऑक्सीजन, इधर भी कौन जुड़ा हुआ है? ऑक्सीजन, और इधर कौन जुड़ा हुआ है? हाइड्रोजन। तो किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा होगी? इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा होगी। तो ये हो गया थर्ड, ये हो गया फर्स्ट, ये हो गया सेकंड, ये हो गया थर्ड और ये हो गया फोर्थ। तो आप यहाँ तो डायरेक्ट यहीं पर देख लें कैसे चलेंगे, वन से टू, टू से थ्री, तो ऐसे चलेंगे, वन से गए टू, टू से गए थ्री। तो ये मूवमेंट कैसा हुआ? ये मूवमेंट कैसा हुआ? ये वापस से कैसा हुआ? घड़ी के एंटी क्लॉकवाइज कैसा हुआ? घड़ी की विपरीत दिशा में, है ना। तो ये क्या हो जाएगा? एस। या फिर आप अलग से बना लीजिए, इस तरीके से स्टीयरिंग व्हील की तरह बना लीजिए, ये स्टीयरिंग व्हील है। यहाँ पर कौन सा नंबर है? नंबर दो, तो यहाँ डाल दिया नंबर दो। यहाँ पर कौन सा है? तीन। यहाँ पर क्या है? एक। अब देख लीजिए मूवमेंट क्या रहेगा, एक से गए दो, दो से गए तीन। मूवमेंट कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी की विपरीत दिशा में। कैसा है ये? एंटी क्लॉकवाइज, इसलिए ये भी क्या हो जाएगा? एस। तो उम्मीद है कि आप लोगों को आर एस करना समझ में आया होगा, ठीक है। ये तो था केस फर्स्ट। ये कौन सा चल रहा था हमारा? केस फर्स्ट चल रहा था, जब हमें पता हो कि हमारा लोएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप क्या है, बिलो the plane है। और वेज में हमेशा यही होना चाहिए कि जो हमारा लोएस्ट प्रायोरिटी का ग्रुप है वो हमेशा क्या होना चाहिए? बिलो the plane होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा कंडीशन दे दिया जाए कि आपको जो हाइड्रोजन है वो बिलो the plane नहीं है, वो एबव the plane दे दें, तो फिर क्या करेंगे? तो आपके पास दो ही कंडीशन रहेंगी, या तो उसको बिलो the plane बनाओ, या तो फिर एक ट्रिक बता रहे हैं हम, एबव the plane होगा तो क्या करेंगे, देखते हैं। अब हम देखेंगे केस सेकंड या कंडीशन नंबर सेकंड, ठीक है। अगर ऐसा दिया गया हो, ये हाइड्रोजन है, ये सी एस थ्री है, ये एन एच टू है, ये सी ओ ओ एच, ऐसे मॉलिक्यूल दे दिया गया है, ठीक है। अब हाइड्रोजन क्या है? एबव द प्लेन है। कैसा है? एबव द प्लेन है, जबकि हाइड्रोजन को क्या होना चाहिए? हमेशा बिलो द प्लेन होना चाहिए। हाइड्रोजन को हमेशा क्या होना चाहिए? बिलो द प्लेन होना चाहिए। लेकिन अब तो हाइड्रोजन एबव द प्लेन है। अगर बिलो द प्लेन होता तो हम क्या करते? सीधे वन टू थ्री डालते, प्रायोरिटी देते और हाई से लो पर चलते। अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो आर हो जाता, एंटी क्लॉकवाइज है तो एस हो जाता है ना। सिंपल इतना ही था ना। अब क्या करेंगे, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं यदि फोर्थ प्रायिकता वाला समूह या परमाणु तल के ऊपर उपस्थित है तो तो क्या करेंगे? दो ही कंडीशन है, या तो आप इसको हाइड्रोजन को बिलो द प्लेन बनाओ, हाइड्रोजन को बिलो द प्लेन बनाओ, या फिर डायरेक्ट nomenclature करो। तो क्या करना पड़ेगा, जैसे हमने वहाँ किया था, बस थोड़ा सा चेंज है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम प्रायोरिटी आर एस तो बाद में निकालेंगे। सबसे पहला काम क्या होता है, प्रायोरिटी डिसाइड करना कि किसको पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी प्रायोरिटी मिलेगी। तो हम जानते हैं हाइड्रोजन तो सबसे छोटा होता है, चौथी प्रायोरिटी इसको दे दी। पहली प्रायोरिटी देखें, यहाँ डायरेक्ट कार्बन जुड़ा हुआ है, यहाँ भी डायरेक्ट कार्बन जुड़ा हुआ है, लेकिन यहाँ डायरेक्ट कौन जुड़ा हुआ है, नाइट्रोजन। तो कार्बन और नाइट्रोजन में कौन जीतेगा, नाइट्रोजन जीतेगा, तो पहली प्रायोरिटी इसको। कार्बन कार्बन, लेकिन कार्बन से हाइड्रोजन है या ऑक्सीजन है, तो दूसरी इसको, तीसरी इसको, ठीक है, प्रायोरिटी डिसाइड कर ली। अब हमारा काम क्या होता है, हाई से लो पर मूव करना है, यानी कि क्या करेंगे, अब उच्च प्राथमिकता से निम्न प्राथमिकता की तरफ चलेंगे, मूवमेंट करेंगे। तो क्या करेंगे, तो यदि उपस्थित है तो, तो उच्च प्रायिकता वाले समूह से निम्न प्रायिकता वाले समूह की ओर चलने पर, प्रायिकता वाले समूह की ओर चलने पर यदि, यदि मूवमेंट कैसा रहे, यदि मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो एस, ठीक है, यदि मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो एस, और यदि मूवमेंट एंटी क्लॉकवाइज है तो आर, ठीक है। अब यहाँ पर देख रहा होगा आपको उल्टा हो गया। अब यहाँ पर क्या हो गया, उल्टा हो गया। उल्टा क्यों हुआ, यहाँ हाइड्रोजन भी तो उल्टा हो गया, हाइड्रोजन की पोजीशन भी तो उल्टी हो गई। वहाँ पर हाइड्रोजन क्या था, हाइड्रोजन हमेशा क्या होना चाहिए, बिलो द प्लेन, यानी कि जहाँ पर सी एच थ्री मौजूद है वहाँ पर हाइड्रोजन को होना चाहिए, और जहाँ पर हाइड्रोजन मौजूद है वहाँ पर कौन होना चाहिए था, सी एच थ्री। लेकिन ये तो उल्टा हो गया, हाइड्रोजन एबव द प्लेन आ गया, C H three below the plane चला गया। अब ये उल्टा हो गया तो nomenclature भी क्या हो जाएगा, उल्टा। हमें हाइड्रोजन की पोजीशन चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हाइड्रोजन को बिलो द प्लेन यानी तल के नीचे ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं फिर से कह रही हूँ, हाइड्रोजन की पोजीशन चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप जैसे nomenclature करते थे वैसे ही करो, बस थोड़ा सा चेंज करना है। अब क्या करेंगे, वही काम किया, उच्च प्राथमिकता से पहले प्राथमिकता डिसाइड की, फिर क्या करेंगे, उच्च प्राथमिकता से निम्न प्राथमिकता की तरफ चलेंगे। बस अब क्या है, अब सिर्फ इतना चेंज करना है। जब हम उच्च से लो की तरफ जा रहे थे तो अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो क्या हो जाएगा, एस, ये उल्टा हो जाएगा। वहां पर अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज था तो क्या था, आर होता था, लेकिन यहाँ पर हाइड्रोजन की पोजीशन चेंज है तो मूवमेंट अगर क्लॉकवाइज होगा तो क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। और अगर मूवमेंट एंटी क्लॉकवाइज होगा तो आर हो जाएगा। अब ये उल्टा क्यों हो रहा है, क्योंकि हाइड्रोजन की पोजीशन उल्टी है। तो हम ये कर सकते हैं, ठीक है, सिंपल है, कुछ नहीं करना है, वही करना है। जब हाइड्रोजन बिलो the plane था वो कर रहे थे हम, यानी क्या कर रहे थे, प्रायोरिटी डिसाइड की, प्रायिकता दी। फिर क्या किया, हाई से लो की तरफ गए, हाई से लो की तरफ गए। अगर हाई से लो की तरफ जाने पर जब हम मूवमेंट करेंगे हाई से लो की तरफ, अगर क्लॉकवाइज होता तो क्या होना चाहिए था, आर होना चाहिए था। जब मूवमेंट क्लॉकवाइज हो तो क्या होता है, आर होना चाहिए था आर, लेकिन क्योंकि हाइड्रोजन एबव the plane है तो आर ना होकर के वो क्या हो जाएगा, एस। तो अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज होगा तो एस हो जाएगा और अगर एंटी क्लॉकवाइज होगा तो आर हो जाएगा। समझ में आई? एग्जाम्पल करते हैं और समझ में आएगी। जैसे कि ये है, ठीक है, अब हमें प्रायोरिटी दे दी, अब क्या करना है हमको, हाई से लो की तरफ जाना है। जब हाई से लो की तरफ गए, देखा तो ये मूवमेंट कैसा है, क्लॉकवाइज है। कैसा है, क्लॉकवाइज है। अगर क्लॉकवाइज है तो क्या होना चाहिए था, आर. क्लॉकवाइज है ना मूवमेंट, मूवमेंट कैसा है, हाई से लो की तरफ जाने पर क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज है तो क्या होना चाहिए था, आर होना चाहिए था। लेकिन हाइड्रोजन, क्योंकि हाइड्रोजन कैसा है, एबव the plane, तो आर का हमको क्या करना पड़ेगा, उल्टा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये एस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा। होना चाहिए था आर, लेकिन हुआ क्या है, एस। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन एबव the plane है। अगर हाइड्रोजन बिलो होता तो ये भी आर ही होता, लेकिन हाइड्रोजन की पोजीशन उल्टी हो गई, हाइड्रोजन एबव आ गया, तो ये भी आर की जगह क्या हो गया, एस हो गया। ठीक है, समझ में आई? तो क्या करना है, वन से लो की तरफ जाना है, यानी वन से फोर की तरफ जाना है। अगर मूवमेंट कैसा है, क्लॉकवाइज है, ये कैसा है, क्लॉकवाइज, तो क्या हो जाएगा, एस। ठीक है, और अगर मूवमेंट एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज मतलब ये वन है, ये फोर है, एंटी क्लॉकवाइज है अगर मूवमेंट, ये कैसा था, ये क्लॉकवाइज है, क्लॉकवाइज होगा तो एस हो जाएगा उल्टा, और अगर एंटी क्लॉकवाइज यानी इधर से इधर जा रहे हैं एंटी क्लॉकवाइज, तो ये क्या हो जाएगा, आर। समझ में आई? नोट कीजिए जल्दी से, नोट कीजिए, कर लिया नोट? एग्जाम्पल करके देख लेते हैं कुछ और। जैसे ये है, मान लो ऐसा दिया हो आपको, ये हाइड्रोजन है, ठीक है। अभी भी हाइड्रोजन क्या है, एबव द प्लेन है। हाइड्रोजन की पोजीशन उल्टी हो गई, कैसी, एबव द प्लेन। यहाँ पर दे दिया हमें क्लोरीन, ये है हमारे पास ब्रोमीन, यहाँ पर है फ्लोरीन, क्लोरीन ब्रोमीन फ्लोरीन, ये दे दिया। अब हमें आर एस करना है, ठीक है। कैसे करेंगे, सबसे पहला काम प्रायोरिटी देखना। तो प्रायोरिटी देखते हैं किसको देंगे हम। तो अगर हम यहाँ देखें, सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस, अब क्या होगा, ये हमारा मॉलिक्यूल है, ये दिया है हमें मॉलिक्यूल। अब हमें इसका क्या करना है, आर एस करना है। कैसे करेंगे, सबसे पहला काम क्या करना है, प्रायोरिटी। तो देखते हैं, पहले वही कर लेते हैं। प्रायोरिटी में देखें हाइड्रोजन सबसे छोटा है, सबसे कम परमाणु क्रमांक इसी का है, तो सबसे पहली प्रायोरिटी तो इसी को दे दो। ये क्या रहेगा, सबसे पीछे रहेगा, इसकी प्रायोरिटी सबसे कम रहेगी, तो फोर नंबर तो सबसे पहले इसी को दे दो, बाकी बाद में देखेंगे। बाकी अगर हम देखें तो क्या है हमारे पास, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, फ्लोरीन है। हम जानते हैं ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक क्या होता है, सबसे ज़्यादा, तो पहली प्रायोरिटी इसको, फिर क्लोरीन का, और फिर क्या होता है, फ्लोरीन का। तो पहली, दूसरी, तीसरी प्रायोरिटी दे दी हमने। अब हमको क्या करना है, उच्च प्रायोरिटी यानी उच्च प्राथमिकता से निम्न प्राथमिकता की तरफ चलना है। उच्च प्राथमिकता हमने किसको दी है, ब्रोमीन वन, तो यहाँ से चलेंगे तो one two three, one two three से चलेंगे। याद रखना हमेशा कैसे चलना, वन के बाद क्या आता है टू, तो टू की तरफ चलना है, फिर क्या आता है थ्री, तो थ्री की तरफ चलना है। मूवमेंट हमेशा ऐसे ही करना, वन टू से थ्री की तरफ, समझ में आए, वन टू से थ्री फोर की तरफ, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर भी हम क्या चलेंगे, वन टू से थ्री, वन से शुरू करेंगे, टू से होते हुए थ्री तक आए। तो मूवमेंट कैसा है, क्लॉकवाइज। घड़ी भी तो ऐसी चलती है ना, मूवमेंट कैसा है, क्लॉकवाइज है। मूवमेंट कैसा है, क्लॉकवाइज। होना क्या चाहिए, आर, लेकिन होना चाहिए आर, लेकिन क्योंकि क्लॉकवाइज मूवमेंट है आर होना चाहिए, लेकिन हाइड्रोजन क्या है, एबव द प्लेन. हाइड्रोजन हमको कैसा दिख रहा है यहाँ पर, एबव द प्लेन है, तो होना चाहिए था आर, लेकिन हाइड्रोजन एबव द प्लेन है, इसलिए ये क्या हो जाएगा, एस। क्या हो जाएगा, एस, उल्टा हो जाएगा। अगर यही हाइड्रोजन बिलो द प्लेन होता, यही हाइड्रोजन अगर बिलो द प्लेन होता तो क्लॉकवाइज चलने पर हम इसे क्या लिखते, आर लिखते। लेकिन ये हाइड्रोजन उल्टा है, एबव द प्लेन आ गया, तो क्लॉकवाइज चलने पर भी क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, यानी आर का क्या हो जाएगा, एस। होना चाहिए था आर, लेकिन हो क्या गया, एस, क्योंकि हाइड्रोजन एबव द प्लेन आ गया। तो समझ में आई, अगर हाइड्रोजन एबव द प्लेन दिया हुआ है, तल के ऊपर दिया हुआ है, तो आपको बिलो द प्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, सीधे वहीं से आर एस कर दीजिए। बस क्या करना है, बस थोड़ा सा उल्टा कर देना है। अगर क्लॉकवाइज चले तो एस हो जाएगा और एंटी क्लॉकवाइज चले तो आर हो जाएगा, ठीक है। अगर हाइड्रोजन एबव द प्लेन है तो मूवमेंट करेंगे हम हाई प्रायोरिटी से लो प्रायोरिटी की तरफ, वन से फोर की तरफ, यहाँ लिख दूं मैं, यहाँ से हाई प्रायोरिटी से लो प्रायोरिटी की तरफ चलेंगे। तो अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज हो रहा है तो एस हो जाएगा उल्टा, पहले आर होता था अब क्या हो जाएगा एस। और अगर एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है तो पहले एंटी क्लॉकवाइज पे क्या होता था एस, लेकिन अब एस का उल्टा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आर। तो बस इतना उल्टा करना है आपको, ठीक है। नोट कीजिए जल्दी से।
आगे चलते हैं, तीसरी कंडीशन देखते हैं। तीसरी कंडीशन देखते हैं क्या है। Case third, third condition, case third, तीसरा केस देखते हैं। यदि फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप, यदि फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप कैसा हो, तल पर उपस्थित हो, तो क्या करेंगे भाई। अब तक हमने दो केस देखे। पहला केस जिसमें हाइड्रोजन कैसा था, बिलो the plane था। पहला केस देखा था हमने जिसमें हाइड्रोजन क्या था, बिलो the plane था, तो वहाँ क्या किया था, प्रायोरिटी दी, लो से हाई से लो की तरफ गए। अगर क्लॉकवाइज हुआ तो आर, एंटी क्लॉकवाइज हुआ तो एस। फिर दूसरा केस देखा, अगर हाइड्रोजन एबव the plane हो यानी तल के ऊपर हो, तो वहाँ पर भी हमने क्या किया, प्रायोरिटी दी। फिर क्या किया, लो प्रायोरिटी से हाई प्राय सॉरी हाई प्रायोरिटी से लो प्रायोरिटी की तरफ गए। कहाँ से, हाई प्रायोरिटी, यानी जिसको हमने सबसे ज़्यादा नंबर दिए हैं, यानी वन नंबर दिया है वो हाई प्रायोरिटी का है, तो वन से किसकी तरफ चले, फोर की तरफ चले, हाई से लो की तरफ चले। अगर क्लॉकवाइज हुआ तो एस, एंटी क्लॉकवाइज हुआ तो आर, उल्टा हो जाता है। अब अगर हाइड्रोजन ना तो तल के नीचे है ना तल के ऊपर है, कहाँ पर है, तल पर उपस्थित है। तल पर उपस्थित है मतलब ऐसी कंडीशन है, ये है, ये होते हैं ना चार बॉन्ड वेज में, ये कैसा है, एबव the plane. ये वाला बॉन्ड कैसा है, एबव the plane. ये वाला बॉन्ड कैसा है, बिलो the plane. और ये दोनों बॉन्ड कैसे होते हैं, तल पर। ये दोनों बॉन्ड क्या शो करते हैं, ये शो करते हैं कि ये जो मॉलिक्यूल है वो कहाँ पर उपस्थित है, तल पर उपस्थित है। इसका मतलब होता है तल के ऊपर और इसका मतलब होता है तल के नीचे, ठीक है। अब गड़बड़ हो गई, अब तो हाइड्रोजन कहाँ है, अब तो हाइड्रोजन तल पर उपस्थित है। अब क्या करेंगे, अब तो हम कोई जुगाड़ नहीं लगा सकते। वहाँ तो जब एबव the plane आया था वहाँ तो जुगाड़ लगा ली हमने, उल्टा कर दिया, बिलो the plane का उल्टा कर दिया वहाँ तो, ठीक है, क्योंकि हाइड्रोजन उल्टा आ गया एबव the plane, तो उसमें आर और एस को भी क्या कर दिया, उल्टा कर दिया। लेकिन यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर तो तल पर है, तो क्या यहाँ पर भी कोई जुगाड़ लगाएंगे, नहीं, यहाँ पर कोई जुगाड़ नहीं लगाएंगे। यहाँ पर तो हमको चेंज करना ही पड़ेगा, हाइड्रोजन को कुछ ना कुछ करके बिलो the plane लेकर जाना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर हम कोई तिगड़म नहीं लगा सकते। अब तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, मजबूरी है, हाइड्रोजन को पहले बिलो the plane लेकर ही जाना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे हम ये सब, तो कैसे करेंगे ये सब, क्या करेंगे इसको एवं बिलो द प्लेन ले जाने के लिए। अब यहाँ पर क्या किया जाए कि हाइड्रोजन इस जगह से कहाँ चला जाए, इस जगह पर चला जाए। हाइड्रोजन को इस जगह से इस जगह पर लेकर जाना है, क्या करेंगे देखते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अगर उपस्थित है तो क्या करते हैं, डबल इंटरचेंज करते हैं। क्या करते हैं, डबल इंटरचेंज करेंगे। इंटरचेंज का मतलब अदला बदली। क्या करेंगे हम, अदला बदली करेंगे, वो भी कैसी, इंटरचेंज। इंटरचेंज का मतलब अदला बदली, यानी पोजीशन को स्वैप करना है। एक की जगह दूसरा आ जाएगा, दूसरे की जगह पहला आ जाएगा। यानी दो लोग हैं, ये दो लोग हैं, यहाँ एक यहाँ उपस्थित है, एक यहाँ उपस्थित है, तो ये क्या करेंगे, इंटरचेंज करेंगे। इंटरचेंज का मतलब अदला बदली, पोजीशन चेंज कर लेंगे। ये यहाँ आ गया और ये यहाँ आ गया, तो वही करना है हमें, पोजीशन को चेंज करना है, लेकिन कैसा, डबल इंटरचेंज। डबल मतलब दो बार पोजीशन को चेंज करना है। पोजीशन को चेंज तो करना है, लेकिन कितनी बार, दो बार। तो हमको क्या करना है, अगर फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप तल पर उपस्थित है तो क्या करते हैं, तो डबल इंटरचेंज करते हैं, डबल इंटरचेंज करते हैं। अब ये कैसे करेंगे वो हम देखते हैं। तो मैं एक एग्जाम्पल लेती हूँ, ये मिटा देती हूँ, इसकी जगह पर कोई एक एग्जाम्पल लेती हूँ, ठीक है। ये लिया हमने, ये ऐसा किया, ठीक है। यहाँ पर है हमारे पास क्लोरीन, ये क्या है, क्लोरीन है, ये फ्लोरीन लगा हुआ है, ये ब्रोमीन है, यहाँ हाइड्रोजन ले लो, ये फ्लोरीन, ऐसा दिया हुआ है मॉलिक्यूल, ठीक है। क्लोरीन, ब्रोमीन, फ्लोरीन और हाइड्रोजन। अब यहाँ गड़बड़ है, हाइड्रोजन कहाँ पर उपस्थित है, तल पर उपस्थित है, हाइड्रोजन तल पर उपस्थित है। मॉलिक्यूल का आरएस निकालना है लेकिन हाइड्रोजन तल पर है। क्या करना पड़ेगा, इसको किसी भी तरीके से कहाँ ले जाना है, फ्लोरीन की जगह पर ले जाना है। हाइड्रोजन को कहाँ ले जाना है, फ्लोरीन की जगह पर ले जाना है। अगर हाइड्रोजन फ्लोरीन की जगह जाएगा तो फ्लोरीन किसकी जगह आएगा, हाइड्रोजन। तो ये दोनों आपस में अपनी पोजीशन को क्या करेंगे, इंटरचेंज करेंगे। लेकिन इंटरचेंज भी हमें कैसा करना है, डबल इंटरचेंज। कैसे करते हैं देखते हैं। डबल इंटरचेंज करना है तो दो बार में होगा। डबल इंटरचेंज करना है, दो बार पोजीशन को चेंज करना है तो वो दो बार में ही पॉसिबल होगा, है ना। तो पहले क्या करेगा मॉलिक्यूल, एक बार अपनी पोजीशन चेंज करेगा, फिर दोबारा चेंज करेगा, और उसके बाद जो भी मॉलिक्यूल बन के आएगा उसका हम आर एस कर देंगे। तो पहला इंटरचेंज करते हैं, फर्स्ट परिवर्तन। सबसे पहले क्या करते हैं, पहला इंटरचेंज करते हैं, फर्स्ट परिवर्तन। तो फर्स्ट परिवर्तन हमने करवाया किसके बीच में, हाइड्रोजन और फ्लोरीन के बीच में। पहला इंटरचेंज हमने करवाया, फर्स्ट इंटरचेंज डबल करना है ना, दो बार करना है, तो पहला भी तो कराना पड़ेगा। तो पहला इंटरचेंज हमने किस में कराया, हाइड्रोजन में और फ्लोरीन में। यानी कि पहले इंटरचेंज में ही हम क्या कर गए, हाइड्रोजन को हाइड्रोजन को ले गए फ्लोरीन की जगह, और जब हाइड्रोजन फ्लोरीन की जगह गया तो फ्लोरीन कहाँ आएगा? हाइड्रोजन की जगह, क्लोरीन और ब्रोमीन। ये हुआ फर्स्ट परिवर्तन। ये क्या हुआ? फर्स्ट इंटरचेंज। फर्स्ट इंटरचेंज क्या किया हमने? हाइड्रोजन और फ्लोरीन के बीच में कराया। हाइड्रोजन को फ्लोरीन की जगह ले गए, फ्लोरीन को हाइड्रोजन की जगह ले गए। ठीक है भाई, ले आए। अब आप कहोगे अब तो हाइड्रोजन बिलो द प्लेन आ गया, अब तो सीधे आर एस कर दो। हाइड्रोजन को क्या करना था? बिलो द प्लेन लाना था ना, तो अब तो कहते सीधे आर एस कर दो। अरे नहीं भाई, जब ये दोनों ने अपनी पोजीशन की अदला बदली की है तो ये दोनों भी तो बचे हुए हैं, इनको बुरा नहीं लगेगा क्या? चार ग्रुप हैं, चार भाई हैं, दो ने तो अपनी पोजीशन अदल बदल कर ली, तो क्या बाकी दो को बुरा नहीं लगेगा? उन्हें नहीं करनी, वो भी कहेंगे भाई इन्होंने अपनी पोजीशन को बदला है तो हम भी बदलेंगे। इन दोनों को भी बुरा लगेगा। ये दोनों सोचेंगे कि जब इन दोनों ने अपनी अदला बदली की है तो हम दोनों भी अपनी अदला बदली करेंगे। तो अब क्या होगा? सेकंड इंटरचेंज होगा। अब क्या होगा? सेकंड इंटरचेंज, यानी कि परिवर्तन, द्वितीय परिवर्तन होगा, सेकंड इंटरचेंज। और सेकंड इंटरचेंज किसके बीच में होगा? क्लोरीन और ब्रोमीन के बीच में। दूसरा इंटरचेंज होगा अब किसके बीच में? क्लोरीन और ब्रोमीन के बीच में। इन दोनों ने पोजीशन चेंज की तो अब ये दोनों भी करेंगे, तो कर लो वही इंटरचेंज, पोजीशन चेंज कर दो। ऐसा था हमारा मॉलिक्यूल, ठीक है, ऐसा था मॉलिक्यूल। यहाँ पर इन दोनों ने तो पहले ही चेंज कर ली, ये मॉलिक्यूल था हाइड्रोजन फ्लोरीन तो पहले ही चेंज कर चुके हैं अपनी जगह, अब ये दोबारा चेंज तो नहीं करेंगे, तो अब कौन करेगा दोबारा में? जो बचे हुए मॉलिक्यूल हैं अब वो करेंगे अपनी पोजीशन चेंज। तो इन दोनों ने इंटरचेंज किया अपनी पोजीशन में, तो ब्रोमीन तो आ गया क्लोरीन की जगह पे और क्लोरीन चला गया ब्रोमीन की जगह पे। ब्रोमीन तो आया क्लोरीन की जगह पे, क्लोरीन चला गया ब्रोमीन की जगह पे, ठीक है। अब क्या कर दो, नंबरिंग कर दो। अब क्या कर दो, इंटरचेंज हो गई, डबल इंटरचेंज। अब क्या करना है, प्रायोरिटी दे दो। प्रायोरिटी आप पहले भी दे सकते हो, ठीक है, प्रायोरिटी आप पहले भी दे सकते हो। ज़रूरी नहीं कि आप इंटरचेंज करने के बाद ही प्रायोरिटी दोगे, ज़रूरी नहीं कि आप इंटरचेंज करने के बाद ही प्रायोरिटी दोगे। ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि हमने अभी तो हाइड्रोजन लिया है, फोर्थ प्रायोरिटी में किसको लिया है, हाइड्रोजन। तो हम यहाँ देखकर कह सकते हैं कि सबसे कम प्रायोरिटी तो हाइड्रोजन की होगी, इसलिए हमने डायरेक्ट इंटरचेंज कर दिया। लेकिन आप डायरेक्ट इंटरचेंज नहीं करेंगे, पहले क्या करेंगे, प्रायोरिटी देंगे। सबसे पहला काम क्या करेंगे, प्रायोरिटी देंगे। प्रायोरिटी दें तो ये तो चौथी प्रायोरिटी है, पहले पे कौन आएगा, ब्रोमीन, दूसरी किसकी होगी, क्लोरीन की, और तीसरी किसकी होगी, फ्लोरीन की। तीसरी प्रायोरिटी किसकी होगी, फ्लोरीन की, और चौथी किसकी होगी, हाइड्रोजन की। अब पहले सबसे पहला काम आप क्या करेंगे, पहले पोजीशन, ओ सॉरी प्रायोरिटी देंगे, प्राथमिकता को डिसाइड करेंगे। एक बार प्राथमिकता डिसाइड हो जाए फिर देखो कि चौथा ग्रुप कहाँ है। तो चौथा ग्रुप कहाँ मौजूद है? तल पर मौजूद है। तल पर मौजूद है तो हम डायरेक्ट आर एस नहीं कर सकते, तो क्या करना पड़ेगा? डबल इंटरचेंज, दो बार इंटरचेंज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? दो बार इंटरचेंज। क्यों करना है इंटरचेंज दो बार? क्योंकि हाइड्रोजन को कहाँ ले जाना है हमको? बिलो द प्लेन ले जाना है। इंटरचेंज क्यों करना है, ज़रूरत क्यों पड़ी इंटरचेंज की? क्योंकि हमको ये जो हाइड्रोजन है चौथी प्रायोरिटी वाला, इसको बिलो द प्लेन ले जाना है, तल के नीचे। कहाँ ले जाना है? फ्लोरीन की जगह ले जाना है। तो हमने फर्स्ट इंटरचेंज किया, दो स्टेप में होगा ये। पहला इंटरचेंज किया, हाइड्रोजन को कहाँ ले गए? फ्लोरीन की जगह। अब हाइड्रोजन फ्लोरीन की जगह गया है तो फ्लोरीन कहाँ आएगा? हाइड्रोजन की जगह। कर दिया हमने पहला इंटरचेंज। अब इन दोनों ने इंटरचेंज किया तो ये दोनों बुरा मान गए, तो इन्हें भी इंटरचेंज करना पड़ेगा। तो सेकंड इंटरचेंज किया तो क्या हुआ? ब्रोमीन क्लोरीन की जगह आ गया। ब्रोमीन जो था क्लोरीन की जगह आ गया, और क्लोरीन कहाँ चला गया? ब्रोमीन की जगह। क्लोरीन कहाँ चला गया? ब्रोमीन की जगह। ठीक है, अब दोबारा से क्या कर दो, अब इनकी प्रायोरिटी देख लो। इसको कौन सी दी थी हमने? चौथी प्रायोरिटी दी थी। इसको कौन सी दी थी? वन दी थी। क्लोरीन को कौन सी दी थी? टू दी थी। और फ्लोरीन को कौन सी दी थी? थ्री दी थी। प्रायोरिटी तो हम पहले ही दे चुके, लिख दी हमने सबकी प्रायोरिटी। अब क्या करना है? अब वही करना है जो हम करते थे। अब आ गया हाइड्रोजन, क्या आ गया? बिलो द प्लेन. हाइड्रोजन आ गया बिलो द प्लेन. अब क्या करना है? अब वही करेंगे जो हमने सबसे पहले किया था केज फर्स्ट में, जब हाइड्रोजन कैसा था? Below the plane. Case first में क्या किया था? पहले प्रायोरिटी दी। अब क्या करेंगे? अब क्या करेंगे? उच्च प्राथमिकता से, उच्च प्राथमिकता से निम्न प्राथमिकता की ओर मूवमेंट करने पर यदि की ओर जाने पर, ऐसे लिखो, की ओर जाने पर यदि मूवमेंट कैसा है, यदि मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो क्या होगा? तो आर होगा। अब यहाँ पर क्लॉकवाइज होगा तो आर, आर क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन कहाँ है? बिलो द प्लेन है, तल के पीछे है, है ना, इसलिए क्लॉकवाइज जाएंगे तो आर। और यदि मूवमेंट कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज है तो क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा एस। ठीक है, अब तो वही करना है, उच्च प्राथमिकता से निम्न प्राथमिकता की ओर जाना है। हाइड्रोजन कैसा है? बिलो द प्लेन है, तो वही नॉर्मल वाला रूल लगेगा। अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज होगा तो आर और एंटी क्लॉकवाइज होगा तो एस। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? ऐसे लिख सकते हैं, हाई प्रायोरिटी से किधर जाना है? लो प्रायोरिटी की तरफ जाना है। ठीक है, तो अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज है, यानी घड़ी की दिशा में हो रहा है, इस तरीके से हो रहा है घड़ी की दिशा में, तो हो जाएगा आर। लेकिन अगर मूवमेंट कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज है, हाई प्रायोरिटी से लो प्रायोरिटी की तरफ जा रहे हैं, लेकिन मूवमेंट कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज, तो क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एस। तो जैसा कि अब यहाँ पर देखें, ये आर होगा या एस, क्या है, वन से जाएंगे टू की तरफ, टू से जाएंगे थ्री की तरफ, ऐसे नहीं जा सकते, ब्रोमीन से ऐसे नहीं जा सकते, इधर की साइड से नहीं जा सकते, क्योंकि ये वन है तो इधर क्या आ जाएगा थ्री, वन के बाद थ्री थोड़ी आता है, वन के बाद क्या आता है टू, तो वो उधर ही से ही तो जाएंगे। ये वन है तो वन टू ऊपर की तरफ है तो ऊपर की तरफ जाएंगे, वन यहाँ है टू कहाँ है ऊपर की तरफ, तो कहाँ जाएंगे ऊपर की तरफ गए, फिर नीचे की तरफ आए, थ्री की तरफ आए, तो देखा मूवमेंट कैसा जा रहा है, ये कैसा जा रहा है घड़ी की दिशा में, कैसा जा रहा है घड़ी की दिशा में, जैसे घड़ी चलती है, तो ये मूवमेंट कैसा है क्लॉकवाइज है, और क्लॉकवाइज होगा तो आर, क्लॉकवाइज होगा तो आर, क्लॉकवाइज है मूवमेंट, मूवमेंट क्लॉकवाइज होगा तो ये क्या हो जाएगा आर, एंटी क्लॉकवाइज होता तो एस हो जाता है, एंटी क्लॉकवाइज होता तो एस हो जाता है। तो इस तरह से हम डबल इंटरचेंज के द्वारा करेंगे आर एस। अगर हमारा मॉलिक्यूल कहाँ मौजूद है, तल पर, अगर फोर्थ प्रायोरिटी मॉलिक्यूल नहीं, कौन सा फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप जिसको हमने चौथी प्राथमिकता दी है, अगर वो वाला समूह तल पर उपस्थित है तो हम पहले क्या करेंगे, प्रायोरिटी डिसाइड करेंगे, सबसे पहले सबको प्रायोरिटी देंगे। फिर देखा हमने कि चौथा वाला जो ग्रुप है जिसको हमने चौथी प्रायोरिटी दी है वो तल पर है, तो क्या करेंगे फिर हम डबल इंटरचेंज करेंगे, पोजीशन चेंज करेंगे, उसको बिलो the plane ले जाएंगे और फिर वही नॉर्मल नियम लग जाएंगे जो पहले लगते थे। तो इस तरह से हम आर एस करते हैं, ठीक है। तो I hope सबको समझ में आया होगा। तो अब कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। अब आपको समझ में आ गया आर एस, तो कुछ एग्जाम्पल के साथ कर लेते हैं। ये जो नियम है आपको याद रखने पड़ेंगे। हाइड्रोजन की पोजीशन, हाइड्रोजन या फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप जो भी है उसकी पोजीशन को देखना पड़ेगा। अगर तल की ब्लो है तो नॉर्मल कंडीशन में आर एस कर देंगे सिंपल प्रायोरिटी देके, अगर तल पर नहीं है तो फिर हमें देखना पड़ेगा मॉलिक्यूल को। जैसे अगर हमें ये मॉलिक्यूल दे दिया जाए, अगर हमको ये दिया गया है, इस तरह से दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ दिया हुआ है हाइड्रोजन, यहाँ दिया हुआ है ओ एच, ठीक है। ये समझ में तो आ रहा है क्या लिखा हुआ है, ये सी एच थ्री है, यहाँ पर हमने नोट डिनोट नहीं किया, इसको बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन कहते हैं। ये क्या है, बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन, जिसमें हम कार्बन और हाइड्रोजन को प्रदर्शित नहीं करते, ऐसी रिप्रेजेंटेशन को बोला जाता है बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन। अगर आपको सही नहीं लग रहा तो आप लिख लीजिए, यहाँ कार्बन है, ये कार्बन किससे जुड़ा हुआ है, ये जो पॉइंट है यहाँ पर क्या है, सी एच टू है, और ये जुड़ा हुआ है यहाँ पर कौन होगा, सी एच थ्री। ये इस तरीके से मॉलिक्यूल दिया हुआ है। अब आपसे पूछा है कि आर एस करो, आर एस तो वहीं हो सकता है जहाँ पर क्या हो, एसिमेट्रिक सेंटर, आर एस के लिए पहली कंडीशन क्या है? एसिमेट्रिक सेंटर होना चाहिए, यानी एक ऐसा कार्बन होना चाहिए जिससे चार अलग अलग ग्रुप जुड़े हुए हों। तो हमको दिख रहा है ये वाला कार्बन, एक तरफ ओ एच है, एक तरफ एच है, एक तरफ मिथाइल है और एक तरफ क्या है, इथाइल है। तो ये तो एसिमेट्रिक सेंटर है, ठीक है, ये रहा। अब अगला काम क्या है, प्रायोरिटी देखना, प्रायोरिटी डिसाइड करेंगे। तो यहाँ से इधर गए कार्बन, इधर गए कार्बन, इधर गए oxygen, carbon carbon oxygen. Direct कौन जुड़ा हुआ है? डायरेक्ट कार्बन जुड़ा हुआ है, डायरेक्ट कार्बन जुड़ा हुआ है और डायरेक्ट ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। किसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, कार्बन का या ऑक्सीजन का? ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, तो पहली प्रायोरिटी तो इसको दे दी हमने, ऑक्सीजन को। चौथी प्रायोरिटी तो हाइड्रोजन को ही मिलेगी, सबसे छोटा तो यही है, तो चौथी प्रायोरिटी तो इसे ही मिलेगी हाइड्रोजन को, इसको भी दे दी हमने चौथा नंबर। अब दूसरा और तीसरा डिसाइड करना है, इधर गए कार्बन, इधर गए कार्बन, बात नहीं बनी, दोनों पे कार्बन कार्बन, बात बनी नहीं। अब आगे चलेंगे, इस कार्बन पर देखा क्या क्या है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन और हाइड्रोजन। इस कार्बन से तो सारे हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, तीन हाइड्रोजन। और इस कार्बन से क्या जुड़ा हुआ है, इस कार्बन से हाइड्रोजन हाइड्रोजन और एक कार्बन। यहाँ तीनों हाइड्रोजन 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 है और यहाँ पर दो हाइड्रोजन और एक कार्बन है। और यहाँ देखा जाए तो हाइड्रोजन और कार्बन में किसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, कार्बन का। यहाँ पर कार्बन मौजूद है एक, यहाँ पर सारे हाइड्रोजन है, किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है, कार्बन की। तो दूसरा नंबर हमने दे दिया इसको और ये हो गया हमारा तीसरा नंबर, ठीक है। दूसरी प्रायोरिटी दे दी क्योंकि यहाँ पर क्या है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन और कार्बन। इस कार्बन से, ये जो कार्बन है, इस कार्बन से कौन कौन जुड़ा हुआ है, दो हाइड्रोजन और एक कार्बन। तो लिख दिया हमने दो हाइड्रोजन और एक कार्बन। अब हम क्या करेंगे, हाई से लो की तरफ मूव करेंगे, हाई से लो की तरफ मूव करेंगे। हाई कहाँ है, ये रहा वन, तो वन से कहाँ जाएंगे, वन से जाएंगे टू, टू से जाएंगे थ्री, ठीक है। क्या किया, वन से गए टू, टू से गए थ्री। अब ये मोशन कैसा है, जब हम वन से टू आए, टू से थ्री गए, तो ये घड़ी की उल्टी दिशा में है। ये कैसा है, घड़ी की उल्टी दिशा में। कैसा दिया गया मोशन, घड़ी की उल्टी दिशा में, एंटी क्लॉकवाइज है, घड़ी की उल्टी दिशा में है। तो ये क्या हो जाएगा, घड़ी की उल्टी दिशा में। और हाइड्रोजन कैसा है हमारा, below the plane, anti clockwise. Movement कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज है, और हाइड्रोजन बिलो the plane है, तो ये क्या हो जाएगा, S. Hydrogen below the plane है और मूवमेंट है एंटी क्लॉकवाइज, तो हम क्या बोलेंगे इसको, एस। क्या बोलेंगे, एस बोलेंगे। तो इस तरह से हम आर एस कर सकते हैं किसी भी मॉलिक्यूल का। अगर आपको अब कोई भी मॉलिक्यूल दे दिया जाए तो I hope कि आप आर एस कर लेंगे, ठीक है।
ठीक है, अगर ऐसा दिया होता, अगर ऐसा दिया होता, ये कार्बन है, हाइड्रोजन को बनाया होता है एबव द प्लेन, ये कैसा रखा हुआ है, एबव द प्लेन, यहाँ पर कौन है, हाइड्रोजन, ओ एच को रख देते बिलो द प्लेन, इधर है सी एच थ्री, इधर है C H two C H three. अगर ऐसा होता, हाइड्रोजन को उल्टा कर दिया, हाइड्रोजन की पोजीशन को उल्टा कर दिया, पहले वाले में बिलो द प्लेन था, अब क्या कर दिया, एबव द प्लेन. तो अब आर एस कैसे करेंगे, चलो करते हैं। सबसे पहले प्रायोरिटी देखनी है, तो प्रायोरिटी दे देते हैं। कार्बन से डायरेक्ट कार्बन, कार्बन ऑक्सीजन, तो जीता कौन, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा, पहली प्रायोरिटी इसे, ठीक है। अब देखेंगे हाइड्रोजन सबसे छोटा, तो चौथी प्रायोरिटी इसे। इन दोनों में बात करेंगे कार्बन और कार्बन, लेकिन यहाँ तीन हाइड्रोजन है, जबकि यहाँ पर दो हाइड्रोजन और एक कार्बन है, तो दूसरी प्रायोरिटी इसको मिल गई, तीसरी प्रायोरिटी इसको मिल गई, प्रायोरिटी दे दी। अब क्या करना है, हाई से लो की तरफ चलेंगे, हाई से लो की तरफ चलेंगे। हाई कहाँ है, ये रहा, तो वन से टू, टू से थ्री की तरफ गए। अब क्या किया, हाई से लो की तरफ गए, देखा मूवमेंट कैसा जा रहा है, एंटी क्लॉकवाइज। हाई से लो की तरफ जाने पर मूवमेंट कैसा जा रहा है, एंटी क्लॉकवाइज। यहाँ पर भी मूवमेंट कैसा था, एंटी क्लॉकवाइज। यहाँ पर भी हाई से जब लो की तरफ गए तो मूवमेंट कैसा था, एंटी क्लॉकवाइज। लेकिन यहाँ पर क्या दिया हमने, एस। एस इसलिए दिया क्योंकि हाइड्रोजन कैसा था, बिलो द प्लेन था। एस इसलिए दिया क्योंकि हाइड्रोजन बिलो द प्लेन था। अब यहाँ की बात करें, यहाँ भी मूवमेंट कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। यहाँ पर भी मूवमेंट कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज। तो इसे क्या होना चाहिए था, एस होना चाहिए था। मूवमेंट कैसा है यहाँ पर भी, एंटी क्लॉकवाइज, तो क्या होना चाहिए था, एस। लेकिन हाइड्रोजन कैसा है, एबव द प्लेन. हाइड्रोजन की पोजीशन चेंज है, हाइड्रोजन की पोजीशन उल्टी कर दी है, यहाँ बिलो द प्लेन था, यहाँ एबव द प्लेन है, तो हाइड्रोजन उल्टा हो गया, अपनी पोजीशन चेंज कर दी, एबव आ गया, तो एस का भी क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। एस का उल्टा क्या होता है, आर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। क्यों हुआ, मूवमेंट यहाँ भी एंटी क्लॉकवाइज है, यहाँ पर भी एंटी क्लॉकवाइज है, लेकिन ये एस है और ये आर। क्यों, क्योंकि हाइड्रोजन में चेंज है। अगर हाइड्रोजन बिलो है तो एंटी क्लॉकवाइज जाने पर क्या होगा, एस। लेकिन अगर हाइड्रोजन एबव है, हाइड्रोजन एबव है तो एंटी क्लॉकवाइज जाने पर क्या होगा, आर, ठीक है, आर। तो इस तरह से आप किसी भी मॉलिक्यूल का वेज रिप्रेजेंटेशन में, कौन सी रिप्रेजेंटेशन में, वेज में आर एस कर सकते हैं, ठीक है। तो अगले लेक्चर में हम देखेंगे कि अगर मॉलिक्यूल फिशर में हो, अगर मॉलिक्यूल फिशर में हो, फिशर में दे रखा हो, तो हम आर एस कैसे करेंगे, वो हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अभी के लिए थैंक यू.